हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Swad Expert में और मैं हूं अदिति। अगर वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं तो वीडियोज़ को आप लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो पास में छोटी सी घंटी है ना, बेल है, उसको भी आप हिट कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बाटी। तो उसके लिए हमने यहाँ पर ली है एक कटोरी सूजी, आधा कटोरी बेसन और दो कटोरी हमने लिया है गेहूँ का आटा। और साथ में ही मैंने लिया है यहाँ पर थोड़ा सा आधा चम्मच के लगभग दरदरा सा साबुत धनिया और यहाँ पर लिया आधा चम्मच सौंफ और इसके साथ ही हमने ली है थोड़ी सी अजवाइन। और सबसे बढ़िया चीज़ देखिए ये है कसूरी मेथी, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसे हमारी बाटी में, तो ज़रूर डालिए, गजब का टेस्ट मिलेगा आपको। और दो टेबल स्पून के लगभग मैंने यहाँ पे लिया है कुकिंग ऑयल और साथ में लिया है हमने बेकिंग सोडा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने ले ली है एक परात और परात में सबसे पहले मैं यहाँ पर डाल रही हूँ गेहूं का आटा, वही नॉर्मल आटा जिसे हम रोज़ अपने घर में रोटी बनाते हैं। अगर आपके पास मोटा आटा है गेहूं का तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, तो आपको सूजी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर देखिए हमने डाल दी है सूजी और सूजी के साथ ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ बेसन। बेसन से बाटी में ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और ये जो अजवाइन है ना, आप इसको हाथ में इस तरीके से क्रश करके डालिए, इसका जो फ्लेवर आता है ना बहुत ज़्यादा उभर के आता है और ये डाइजेशन में बहुत बढ़िया हेल्प करती है, तो ज़रूर डालें। और इसके साथ ही हम डालेंगे हमारा कूटा हुआ दरदरा सा धनिया और ये सौंफ। सौंफ का जो कॉम्बिनेशन है ना बाटी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, अल्टीमेट। और ये है कसूरी मेथी, तो कसूरी मेथी आप डाल करके देखिएगा, गजब वाला टेस्ट मिलेगा आपको। आप खुद ही फील करेंगे कि कितनी बढ़िया बनती है बाटी। और इसको भी हमने थोड़ा सा हाथों से इस तरीके से क्रश करके डाल दिया है। तो अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसमें अब हम डालेंगे हमारा बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा वही जो मीठा सोडा होता है। तो चलिए अब इसमें हम डाल देंगे ऑयल। तो यहाँ आप चाहें तो घी डाल सकते हैं या ऑयल, जो भी आपको ठीक लगे आप वो डाल सकते हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे हमारे थोड़े से मसाले। मसाले में जाएगा क्या, सिर्फ थोड़ी सी हल्दी, और हल्दी के साथ ही हम यहाँ पे डालने वाले हैं नमक। तो सारी चीज़ों को अच्छे से हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे, अच्छे से सारी चीज़ें हमारी कंबाइन हो जाएं। बस इस तरीके से हमें इसको मिक्स करना है।
तो लीजिए यहाँ पर देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब कैसे पता चले कि आटा परफेक्ट है, तो इस तरीके से आप लड्डू सा बना करके देखिए आपस में ये बन रहा है, it means ये बिल्कुल परफेक्ट है हमारा बाटी बनाने के लिए आटा। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी हम इसमें छींटे दे दे करके इसका एक डो तैयार करेंगे। एक बार में आप ज़्यादा पानी ना डाल दें वरना आटा गीला हो जाएगा। तो जितनी ज़रूरत आपको लगे थोड़ा थोड़ा पानी लें, थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए हल्के छींटे मारते हुए आप आटे को गूंदें। तो चलिए यहाँ हमारा आटा गूंद करके तैयार हो गया है। तो बहुत बढ़िया आटा हमारा लगा है। और आटा देखिए कैसा है, ना तो बहुत ज़्यादा टाइट है और ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। बहुत बढ़िया आटा हमारा गूँथ करके तैयार हो गया। बहुत ज़्यादा हमने इसे टाइट नहीं करा है, थोड़ा सॉफ्ट रखा है क्योंकि इसमें सूजी डाली है वो भी अभी फूलेगी तो आटा टाइट अपने आप हो जाएगा। तो 10 मिनट के लिए इसे हम कवर करके रख देंगे। और आफ्टर 10 मिनट आप देखें आटा जो है पहले के कंपैरिजन में थोड़ा सा टाइट हो गया है। तो अब इसमें से हम लेंगे छोटे छोटे से पोर्शन। तो बहुत छोटे पोर्शन ले रही हूँ, कैसे, जैसे नींबू होता है ना, नींबू के साइज़ के ले रही हूँ। तो बताती हूँ इतनी छोटी क्यों ले रही हूँ, क्योंकि जो आज की हमारी बाटी है ना वो बनने वाली है अप्पे मेकर में। तो बाटियों को आज मैं बना रही हूँ अप्पे मेकर में। तो आप देख रहे हैं इसके जो होल होते हैं ना अप्पे मेकर के, बस उसमें ये आ जाए हमारी बाटी, क्योंकि अभी ये फूलेगी भी ना, क्योंकि इसमें हमने बेकिंग सोडा डाला है। तो बस इसी साइज़ की हम यहाँ पर बाटी तैयार कर लेंगे। तो जो बाटियाँ हैं ना, राजस्थान की बहुत ही फेमस एक डिश है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, क्योंकि काफ़ी फ्लेवरफुल होती है, मसाले डले होते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। दाल और बाटी का जो कॉम्बिनेशन है ना, बहुत ही बढ़िया जाता है। अगर आप दाल नहीं भी बना रहे हैं तो आप इन्हें चाय के साथ भी खा सकते हैं, बहुत बढ़िया लगती हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने सारी बाटियाँ अपनी इस तरीके से बना ली हैं। अब होता क्या है, कई बार बाटियों को इस तरीके से अंगूठे से दबा करके बीच में गड्ढा सा बना के ऐसे भी बनाया जाता है। तो चाहे आप ऐसे बनाएं, और मगर आज मैं इन्हें बना रही हूँ कुछ इस तरीके से। देखिए चाकू से मैंने इनमें ना बीच में कुछ इस तरीके से निशान बना दिए हैं। तो कितनी सुंदर लग रही है देखने में, बहुत ही। एक तो कलर देखिए इनका और इनका साइज कितनी सुंदर लग रही है। तो चलिए इसी तरीके से हम यहाँ पर अपनी बाटियों में कट लगा लेंगे और सारी की सारी बाटी हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए हमने यहाँ पर अपनी सारी बाटियों को तैयार कर लिया है और कितनी सुंदर लग रही हैं। तो चलिए इनको बनाने के लिए चलते हैं गैस की तरफ। और यहाँ पर देखिए गैस पे मैंने रख दिया है ये अपना अप्पे मेकर, और गैस की जो फ्लेम है उसको मैंने यहाँ पर कम पे रखा है, लो फ्लेम है। और अप्पे मेकर में हम थोड़ा सा ना ब्रश से इस तरीके से घी लगा देंगे, ग्रीस कर देंगे अप्पे मेकर को।
ना भी करें तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि जो अप्पे मेकर है ना वो नॉन स्टिक है, तो इसमें हमारी बाटी लगेंगी नहीं। मगर एक बढ़िया सी जो लेयर आ जाती ना, एक गोल्डन कलर आ जाता है, वो बहुत बढ़िया लगता है। इस तरीके से आप ग्रीस कर लें। तो अप्पे मेकर को हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया। थोड़ा सा ना इसको गर्म होने देते हैं। तो दो मिनट बाद देखें अच्छे से हमारा जो अप्पे मेकर है गर्म हो गया है, अच्छे से इसमें से हीट आ रही है। अब यहाँ पर हम अपनी बाटी को रखना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके से आप सारी जो बाटी हैं रख दें आप इसमें। बहुत ही आसान तरीका है इस तरीके से ये बाटी बनाने का और बहुत झटपट से आपकी ये बाटी बन जाती है। मुझे तो बहुत ही बढ़िया लगता है, इजी तरीका लगता है। तो आपको भी अगर अच्छा लगे ट्राई कीजिएगा। आप ट्राई करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि कितना मस्त वाला तरीका है ये। तो चलिए अब करना क्या है, बाटियाँ हमने इसमें लगा दी हैं और अब ना इसको हम कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए और पाँच मिनट बाद हम चेक कर लेंगे हमारी बाटी को। बाटी देख रहे होंगे पहले से ही हल्की सी ना ये फूल गई हैं और कलर देखिए इनमें कितना प्यारा सा जो गोल्डन कलर है वो आ गया है। बहुत बढ़िया लगती है बाटी। तो ये भैया अपने से लकड़ी लकड़ी से ऐसे काम होने वाला नहीं है, अपन तो हाथ से ही कर लेंगे फटाफट से सारी पलटा पुलटी। तो देखिए यहाँ पर हम अपनी ही जो बाटियाँ हैं इनको पलट देंगे, इनकी साइड्स को पलट देंगे ताकि ये जो साइड इनकी सीख गई है उनको हम ऊपर कर देंगे, ऊपर वाली जो साइड है ना उसको हम नीचे की तरफ कर देंगे ताकि हमारी जो बाटियाँ हैं इवनली हर तरफ से सीख जाएं। तो देखिए यहाँ पर हमने सारी की सारी बाटी को उलट पुलट कर दिया है। तो आप देख रहे हैं कितना बढ़िया कलर आ गया है इनमें, गोल्डन सा। तो दूसरी तरफ से भी सीख जाए उसके लिए हमें यहाँ पर कवर कर देना है फिर से पाँच मिनट के लिए और फिर हम इसे पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं और दोनों तरफ से इसमें बढ़िया सा कलर आ गया है। देखिए कितना सुंदर कलर आया है, एकदम गोल्डन। और धीमी आंच पे ना हम इन्हें पकाते हैं तो ये अंदर तक अच्छे से बिल्कुल बढ़िया से पक जाती हैं। ऊपर से थोड़ी सी हार्ड और अंदर से एकदम सॉफ्ट होती हैं। बहुत बढ़िया लगती हैं और चाय के साथ भी आप इन्हें एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही मस्त लगती हैं।
तो ऊपर नीचे से हमने इनको पलट लिया था। तो अब जो साइड्स है ना, आप देख रहे हैं मैं किस तरीके से इन्हें कर रही हूँ, इनकी साइड्स भी अच्छे से पक जाएं। तो मैंने इनको इस तरीके से खड़ी वाली पोजीशन में <laughs> कर दिया है ताकि इवनली चारों तरफ से, ऊपर नीचे आइड साइड हर तरफ से पक जाएं। तो अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा घी लेकर के ना इस तरीके से लगा दूँगी। थोड़ा सा घी डाल देंगे। डालने से एक तो हमारी जो बाटियां हैं बहुत अच्छी करारी क्रिस्प हो जाएंगी और बढ़िया से सीकेंगी। तो मैंने यहाँ हर जगह थोड़ा थोड़ा सा घी लगा दिया है और फिर हम इसको कवर कर देंगे सिर्फ दो मिनट के लिए। और अब देखिए सारी की सारी जो बाटियां हैं ना हर तरफ से अच्छे से सीक गई हैं। और कैसा लग रहा है आपको मेरा आज का वीडियो बताइएगा ज़रूर दोस्त। अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। तो देखिए दिखा रही हूँ आपको मैं चम्मच से पास में ला करके कितने अच्छे से सीक गई हैं हमारी बाटी। और आपने एक चीज़ नोटिस करी, ये जो हमारी बाटी है ना, इनमें जो आप क्रैक्स देख रहे हैं, जो क्रैक्स देख रहे हैं, इंडिकेशन है इस बात का कि जो हमारी बाटी है बहुत अच्छे से सिक गई है, अंदर तक अच्छे से पक गई है। तो बस हमारी बाटियां जो हैं बिल्कुल बन कर के तैयार हैं। तो चलिए अब निकाल लेते हैं बाटी को और देखिए आपको दिखाती हूँ। सर्व करें आप इसे दाल के साथ, अचार के साथ, या आप इसे इंजॉय कर सकते हैं चाय के साथ, बहुत बढ़िया लगती हैं। तो मेरे तरीके से आप बना करके देखिएगा, आपको वाकई रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो फीडबैक देना मत भूलिएगा दोस्तों। और बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका मेरे चैनल पर विजिट करने के लिए और मेरी वीडियोस को देखने के लिए। Thank you.